Hey guys, welcome back to my YouTube channel KSC motoworld. तो गाइस आज के वीडियो हम लोग रिव्यू करने वाले हैं और रिव्यू के साथ आपको शेयर करने वाला हूं कि अभी मैंने अपने मोटो व्लॉगिंग सेटअप के लिए कौन सा helmet लिया है। तो आज हम लोग बात करेंगे एक्सोर के helmet के बारे में, जो कि वेनमस सीरीज का helmet है जो हमने अभी रिसेंटली परचेस करा और इसकी कॉस्ट जो मुझे पड़ी है वो है 4500। तो 4500 में आप भी एक एक्सोर का helmet ले सकते हो। तो देखते हैं इसके अंदर हमें किस तरह का helmet देखने के लिए मिलता है। तो बाहर पहले इसके बैग से बात करते हैं तो कुछ इस तरह का आपको बैग देखने के लिए मिलेगा जो काफी अच्छा है। बैग की क्वालिटी भी काफी अच्छी आपको मिलने वाली है इसके अंदर। तो एक बार इसको देखते हैं कि किस तरह का आपको अंदर देखने के लिए मिलता है। तो कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे helmet देखने के लिए मिलेगा। ये मेरा एक्सोर का वेनमस एडिशन है जो कि मैट में मैंने बुलवाया। तो ग्लोसी में मुझे इतना खास नहीं लगा था, तो मैट में मेरे, थोड़ा क्या मेरी गाड़ी भी मैट कलर की है, Royal Enfield Signals desert desert sand मेरी गाड़ी है, तो उसके हिसाब से थोड़ा मैच कर रहा है। ये भी मैट है वो भी मैट है, तो काफी अच्छा कॉम्बिनेशन लगने वाला है। तो आपको कुछ इस तरह का helmet देखने के लिए मिलने वाला है और इसके ऊपर आपको यहाँ पे एक्स की बैजिंग दी गई है, तो काफी अच्छी सी थ्री डी आपको लोगो इसमें दिया गया है। बाकी ग्राफिक्स की अगर बात करें तो आप देखिए कुछ इस तरह के आपको प्यारे से ग्राफिक्स देखने के लिए मिलते हैं जो काफी मतलब अट्रैक्टिव लगता है। और अगर बात करें एयर वेंट्स की तो आपको फ्रंट में यहाँ पे एयर वेंट दिया गया हुआ है और यहाँ पे ऊपर आपको वेंट्स दिए गए हैं, तो आपको बिल्कुल भी इसमें स्वेटिंग की दिक्कत नहीं आने वाली हो। पूरा वेंट पीछे की तरफ से रिमूव भी है। बाकी अगर बात करें पैडिंग की तो कुछ इस तरह की इसमें पैडिंग देखने की मिल रही है, काफी अच्छी और काफी सॉफ्ट पैडिंग है और काफी अच्छा आपको एक फील देने वाला है जब आप राइड करोगे। और जो लोग मोटो ब्लॉगर हैं उनको ये चीज मिल रही है तो काफी अच्छा है। आपको विंड ब्लास्ट इसके अंदर नहीं लगेगा जब आप गाड़ी ड्राइव करोगे, तो आपके माइक में बिल्कुल भी एयर नॉइस नहीं आने वाली है। और अगर बात करें वाइजर की तो आपको यहाँ पे एंटी फॉग वाला वाइजर देखने के लिए मिल रहा है, तो कुछ इस तरह का आपको वाइजर यहाँ पे मिल जाएगा। और अगर देखा जाए आपको इसके अंदर एक सन वाइजर भी देखने के लिए मिल रहा है जिसका बटन यहाँ पे है, आप इसको यहाँ से बंद चालू बंद चालू बंद चालू कर सकते हो। तो क्वालिटी दोनों की काफी अच्छी है। तो हटाते हैं इसके ऊपर का कवर और देखते हैं आपको ग्लास किस तरह का देखने के लिए मिलने वाला है। कहाँ से हटेगा ये है। तो ये आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे ग्लास मिलने वाला है, काफी अच्छा प्रीमियम सा फील दे रहा है। तो अब एक बार अंदर का भी हटा के देखते हैं सन वाइजर का जो हमारा है। सन वाइजर मुझे पर्सनली काफी ज्यादा पसंद आता है, क्योंकि आप अगर वाइजर इसका स्मोक वाइजर आप लगवा लेते हो अपने helmet के अंदर तो आप जब रात में ड्राइव करते हो तो आपको काफी ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उसमें दिखता नहीं है। तो सन वाइजर होने का बेनिफिट ये है जब आप दिन में ड्राइव करोगे तो आप इसको बंद करके चला सकते हो, बाकी रात में आपका नॉर्मल वाला वाइजर काम देगा। तो कुछ इस तरह का आपको helmet यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और अभी मैंने इसके अंदर माइक फिट करा हुआ है, तो मुझे काफी ज्यादा पर्सनली काफी ज्यादा दिक्कत हुई है माइक फिट करने में, तो अभी जैसे तैसे तो वो हो गया है। तो अब इसके अंदर हम हमारा पूरा सेटअप रेडी करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में इस helmet को ही यूज करने वाला हूँ।
तो मेरे हिसाब से काफी अच्छा है। और ये मैंने helmet क्यों लिया है, तो उसका सबसे बड़ा रीजन ये था ये helmet लेने के लिए कि इसके पहले मेरे पास स्टील बर्ड का था एरोनॉटिक्स, लेकिन उसमें मुझे पेडिंग की काफी ज्यादा कमी लगती थी, तो वो helmet थोड़ा बड़े साइज का भी आ गया था, तो वो helmet थोड़ा फेस से मेरे ऐसे ऐसे करता था, तो एक कॉन्फिडेंस नहीं आता था। जब आप गाड़ी ड्राइव करोगे, आपने कैमरा आगे फिट कर रखा है तो helmet आगे झुक जाता है, तो वो चीज इसके अंदर नहीं होने वाली। काफी अच्छी प्रॉपर फिटिंग है, उसमें पेडिंग काफी कम थी, इसके अंदर आप देखोगे पेडिंग आपको काफी अच्छी दी गई है। और यहाँ पे आपको डी लॉक मिल जाता है जो कि काफी हाई एंड आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाता है। और बात करें अगर helmet के सर्टिफिकेशन की, तो आपको यहाँ पे डॉट ECE और ISI आपको तीन सर्टिफिकेशन इसके अंदर मिल रहे हैं, तो आपको काफी हद तक ये प्रोटेक्ट कर लेगा। आप देखते हैं इसको लगा के एक बार और किस तरह का लुक आता है, आप मेरे को बताना। तो कुछ इस तरह की फिटिंग है और helmet की फिटिंग आपकी इसी तरह की होनी चाहिए। जब आप अपना हैंड शेक हेड शेक करोगे तो आपको बिल्कुल helmet ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से काफी अच्छी फिटिंग है। और बाकी आप एक बार लुक चेकआउट करो, बताओ किस तरह का आपको लुक देखने के लिए मिल रहा है। तो बढ़िया है मेरे हिसाब से, थोड़ा टाइट है, यूज टू होने में थोड़ा टाइम लगने वाला है वो पक्की बात है, लेकिन अच्छा है। आप भी अगर परचेस करना चाहते हैं तो आप एक बार बिल्कुल एक्सोर का helmet परचेस कर सकते हैं। मेरा पर्सनली अभी तक का जितने मैंने helmet लिए हैं, मुझे सबसे अच्छी बिल्ड क्वालिटी और सबसे अच्छे लुक्स इसके ही लग रहे हैं, तो आप भी इसको बिल्कुल ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री राम, जय हिंद।